नमस्कार दोस्तों, जितने भी लोग अपने पुराने नोट और सिक्के बेचना चाहते हैं, उन लोगों के लिए आज का वीडियो बहुत ही खास होने वाला है। तो जल्दी से जुड़ जाइए और वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कर दीजिए, जिससे कि आप सभी लोग अपने नोट और सिक्के आराम से घर बैठे बेच सकते हैं। दोस्तों, यहाँ पर हम आपको नोट और सिक्के भी दिखाएंगे, साथ ही साथ कुछ रियल बायर्स की जानकारी भी देंगे। तो जितने भी नोट और सिक्के हैं हमारे पास, वो सब तो आपको दिखाएंगे ही। उसके अलावा इंडियन करेंसी में जितने भी नोट और सिक्के हैं जो रेयर माने जाते हैं, उन सिक्कों की और नोटों की लिस्ट दिखाएंगे। साथ ही साथ रियल बायर के फ़ोन नंबर भी देंगे। दोस्तों, एक बात आपको बता दूं, सारी जानकारी दूं उससे पहले कि पुराने नोट और सिक्के बेचने के लिए किसी भी तरह का कोई भी रजिस्ट्रेशन शुल्क नहीं लगता है। किसी भी बायर को आप एक रुपया भी फीस ना दें और ना ही आपको किसी को भी अपने डॉक्यूमेंट की फ़ोटो भेजनी है, नहीं तो वो लोग आपके साथ फ्रॉड कर सकते हैं। दोस्तों, ऑनलाइन फ्रॉड होते हैं जो कि आपकी डॉक्यूमेंट की फ़ोटो आप भेज देंगे तो वो लोग उसका गलत इस्तेमाल कर सकते हैं। इसलिए आप ऐसे फ्रॉड लोगों से बचकर रहें। यूट्यूब पर काफ़ी सारे लोग हैं जो ऐसे नोट और सिक्कों की वीडियो बना करके डाल रहे हैं। उसके बावजूद काफ़ी सारे ऐसे भी लोग हैं जो सही में बायर है, रियल बायर है और वो नोट और सिक्के हकीकत में बिकवाते हैं। तो आपको अपने नोट और सिक्के बेचने हैं तो इस वीडियो को अंत तक ज़रूर देखें और इसमें हम आपको वो करेंसी भी दिखा देंगे जो सबसे ज़्यादा वैल्यूबल है, जो हमेशा डिमांड में रहती है, और साथ ही साथ उन बायर्स के नंबर देंगे जो इंडिया के रजिस्टर्ड ओरिजिनल बायर है। पुराने नोट और सिक्के खरीदने के बदले में कोई रजिस्ट्रेशन शुल्क नहीं लेते, कोई डॉक्यूमेंट की डिमांड नहीं करते हैं। उन बायर्स की पूरी डिटेल देंगे आपको। दोस्तों, वैसे तो आपने नोट और सिक्कों के बारे में काफ़ी सारे वीडियो देखे हैं, लेकिन हम फिर भी आपको करेंसी दोबारा इसीलिए दिखा रहे हैं कि अगर आपने किसी फ्रॉड बायर का चैनल देखा है तो उस चैनल पर उसने जो नोट और सिक्के दिखाए होंगे उस वीडियो में, तो वो हकीकत में रेयर थे या फिर नहीं। क्या पता आप कोई ऐसी करेंसी लेकर के बैठे हैं, उसे बेचने की कोशिश कर रहे हैं जो हकीकत में रेयर ही नहीं है। तो इसी वजह से हम आज आपको कुछ पहले तो करेंसी दिखाएंगे, उसमें जो भी खूबी होनी चाहिए वो सब आपको बताएंगे और उसके बाद हम आपको बताएंगे कि किस तरीके से आप अपने ये नोट और सिक्के बेच सकते हैं। दोस्तों, सात सौ छियासी की सीरियल वाला नोट अगर आपके पास में है, यावे रेड्डी के सिग्नेचर वाला दस रुपये का, यहाँ पर आप देख सकते हैं स्टार्टिंग में सेवन एट सिक्स लिखा हुआ है। अगर इस तरह की सीरियल वाला कोई सा भी नोट आपके पास में है तो उसे भी आप बेच सकते हैं। लेकिन अगर ये दस रुपये वाला यावे रेड्डी गवर्नर जनरल के सिग्नेचर वाला है तो इसके बदले में आपको जो कीमत मिलेगी वो एक लाख और सत्तर हज़ार रुपये मिलेगी। तो आप अच्छे से देख लीजिए इस नोट को, ये सात सौ छियासी की सीरियल वाला है और इसके अलावा एक सेमी फैंसी सीरियल नंबर वाला भी है और स्टार वाला भी है। दोस्तों, यहाँ देख सकते हैं सीरियल नंबर के बीच में स्टार बना हुआ नोट है और ये रघुराम जी राजन जो थे गवर्नर जनरल, उनके सिग्नेचर वाला नोट है। तो इस नोट के बदले में आपको सत्तर हज़ार रुपये ही मिलेंगे। तो आपके पास में कोई भी अगर सात सौ छियासी की सीरियल वाला नोट है तो भी आप हमें बता सकते हैं, और कोई भी अगर स्टार वाला नोट है तो भी बता सकते हैं और उसकी कीमत भी आपको बता दी जाएगी। अब दोस्तों ये बीस रुपए का एकदम नए वाला नोट है, शक्तिकांत दास जो गवर्नर जनरल थे उनके सिग्नेचर वाला है और ये सेमी फैंसी सीरियल नंबर है। दोस्तों फैंसी, सेमी फैंसी या सुपर फैंसी सीरियल नंबर क्या होता है और किस आधार पर नोट की कीमत तय होती है वो आपको बता दूं। पहली बात तो गवर्नर जनरल के सिग्नेचर होते हैं, वो बहुत खास मायने रखते हैं किसी भी नोट की कीमत को उसे कंट्रोल करने में। और दूसरी बात उसके सीरियल नंबर, ये है दोस्तों semi fancy serial number. Semi fancy serial number की ज़्यादा डिमांड भी नहीं होती है, ज़्यादा कीमत भी नहीं होती है। अगर सुपर फैंसी सीरियल नंबर हो तभी ज़्यादा डिमांड होती है उस नोट की और ज़्यादा उसकी कीमत भी मिलती है। स्टार्टिंग पे या एंडिंग पे तीन के तीन अंक सेम है तो उस तरह का नोट सेमी फैंसी सीरियल वाला माना जाता है। अगर चार अंक एक जैसे हो तब भी वो सेमी फैंसी ही माना जाता है। छः के छः अंक अगर एक जैसे होते हैं तो वो सुपर फैंसी सीरियल नंबर माना जाता है। तो ये नोट है शक्तिकांत दास गवर्नर जनरल के सिग्नेचर वाला बीस रुपए का, और इसके एंडिंग में थ्री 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 आ रहा है। इस नोट के बदले में आपको पंद्रह सौ से सोलह सौ रुपये कीमत मिलेगी दोस्तों। तो ऐसा भी अगर आपके पास में कोई नोट है तो आप हमें बता सकते हैं। उसके अलावा दोस्तों बीस रुपये का चक्र वाला नोट, इस नोट में दोस्तों आपको सबसे ज़्यादा ध्यान देने वाली बात यह है कि इसमें सीरियल नंबर कोई सी भी हो चलेगी, आप इस नोट को बेच सकते हैं आराम से। लेकिन गवर्नर जनरल है वो सी रंगराजन के ही सिग्नेचर होने चाहिए, तब ये नोट आपका रेयर माना जाएगा। और पीछे ही आप देख सकते हैं चक्कर बना हुआ है, तो इस तरह का नोट अगर सी रंगराजन के सिग्नेचर वाला है तो नॉर्मल सीरियल में भी ये आप बेच करके बीस से पच्चीस हजार रुपये इसके बदले में प्राप्त कर सकते हैं। अगला नोट भी दोस्तों वही है और वही सीर वही गवर्नर जनरल के सिग्नेचर है, तो इसमें बताने वाली ऐसी कोई बात नहीं है। तो आपके पास में इस तरह का नोट हो तो आप कमेंट करके बता दीजिए। उसके अलावा नोट और सिक्के बेचने के एक नए तरीके के बारे में आज आपको बताएंगे, जिससे कि कोई भी व्यक्ति कभी भी अपने घर बैठे ही अपने नोट और सिक्के सबसे अच्छी कीमत पर, जो न्यूमिस्मेटिक सोसाइटी ऑफ इंडिया के द्वारा कीमत तय की गई है, उस कीमत पर बेच सकते हैं। दोस्तों ये पचास वाला नोट है, उर्जित आर पटेल गवर्नर जनरल के सिग्नेचर वाला, और इसमें भी आप देख रहे हैं सीरियल नंबर के बीच में स्टार बना हुआ है। तो इस नोट के बदले में भी आपको दो हज़ार से बाईस सौ रुपये कीमत मिल जाएगी। अगला दोस्तों नोट है, बहुत ही ज़्यादा डिमांड वाला है और बहुत ही ज़्यादा कीमत वाला है। नोट के ऊपर विमल जालान के सिग्नेचर है और यहाँ पर सीरियल नंबर एकदम नॉर्मल है, कोई भी फैंसी सुपर फैंसी या सात सौ छियासी की सीरियल नहीं है। लेकिन संसद भवन वाला पचास रुपये का नोट है विमल जालान के सिग्नेचर वाला, तो उसे रेयर की लिस्ट में शामिल किया गया है। अगर आपके पास में भी है तो आप इसे बेच सकते हैं। हमारे इस वीडियो के नीचे आप कमेंट करके हमें बताइए, या फिर हमारा करेंसी बायर्स और RealCoinCompany नाम से फेसबुक पर पेज है, इन दोनों पेज पर जाकर के आप रियल बायर के वीडियो भी देख सकते हैं और अपने नोट और सिक्के बेचने के लिए वहां वीडियो डाले हैं उनके लिए नीचे कमेंट कर सकते हैं। और डायरेक्ट मैसेज बॉक्स में जाकर के आप अपने नोट और सिक्कों की सिर्फ और सिर्फ फोटो या फिर वीडियो लेकर के भेज दीजिए। आपके नोट और सिक्कों को देखने के बाद रियल बायर आपसे कॉन्टेक्ट कर लेंगे जल्दी से जल्दी। लेकिन दोस्तों अच्छी क्वालिटी में फोटो और वीडियो होनी चाहिए।
किसी भी नोट की अगर आप वीडियो बना करके भेज रहे हैं तो ये बात आप क्लियर कर लें कि उस वीडियो में गवर्नर जनरल का नाम सही से दिख रहा हो, सीरियल नंबर नोट की सही सही दिख रही हो, कौन सा नोट है वो भी दिखना चाहिए। और वीडियो में इस तरह से आपको नोट को दोनों साइड से दिखाना है, घुमा करके उलट करके दिखाना है और फिर आपको वीडियो सेंड कर देनी है। उसके अलावा दोस्तों सौ रुपये का नोट है, 2019 में जारी किया गया था। शक्तिकांत दास जब गवर्नर जनरल थे उन्होंने इस नोट को जारी किया था और इस नोट की भी सीरियल नंबर है जो सेमी फैंसी है, क्योंकि दोस्तों सेमी फैंसी सीरियल नंबर हर किसी को समझ में नहीं आता है, बहुत तरह के इसमें अलग अलग फॉर्म्स होती है। तो देखिए आप बावन छप्पन बावन यानी कि स्टार्टिंग के और एंडिंग के अगर इसमें डिजिट सेम होते हैं तो उसको भी सेमी फैंसी सीरियल नंबर कहा जाता है। तो शक्तिकांत दास के सिग्नेचर वाला ऐसा कोई सा भी नोट है आपके पास में, जरूरी नहीं है कि बावन ही हो स्टार्टिंग में और एंडिंग में, यहाँ पर और भी हो सकता है, बारह हो सकते हैं, दस हो सकते हैं स्टार्टिंग में, एंडिंग में भी दस, निन्यानवे हो सकते हैं। तो इस तरह से अगर आपके पास में कोई भी सीरियल नंबर वाला नोट है तो ज़रूर बताइएगा हमें कमेंट करके। और दूसरा तरीका आपको बताया, फेसबुक पर करेंसी बायर्स और RealCoinCompany जो पेज है वहां पर जाकर के आप हमें अपने नोट और सिक्कों की वीडियो बना करके भेजिए। दोस्तों फेसबुक पर नोट और सिक्कों की वीडियो बनाकर भेजने का ऑप्शन होता है, मैसेज डायरेक्ट मैसेज करने का, बायर से बात करने का ऑप्शन होता है, लेकिन यूट्यूब पर ये सारी सुविधा नहीं होती है। इसीलिए हम आपको बार बार बताते हैं कि जब भी आप अपने नोट और सिक्के बेचने के लिए हमारे किसी भी वीडियो के नीचे कमेंट करें तो पूरी जानकारी लिखें। जैसे कि जानकारी क्या होती है आज आपको लाइव बता देते हैं। ये नोट है तो सबसे पहले लिखना है सौ रुपये का एग्रीकल्चर वाला नोट। ये एग्रीकल्चर वाला नोट है, इसे भी रेयर की लिस्ट में शामिल किया गया है। भारतीय करेंसी के जितने भी नोट और सिक्के रेयर की लिस्ट में शामिल है उसमें इसका भी स्थान आता है। और सबसे पहले आपको लिखना है एग्रीकल्चर नोट सौ रुपये। उसके बाद दोस्तों गवर्नर जनरल का नाम लिखना है सी रंगराजन। उसके बाद दोस्तों सीरियल नंबर लिखनी है। अगर fancy, super fancy, semi fancy serial number है तब आप सीरियल नंबर लिख सकते हैं। अगर इस तरह से नॉर्मल सीरियल है तो कोई ज़रूरत नहीं है, आप वैसे ही डाल सकते हैं। उसके बाद दोस्तों इस तरह के और नोट है, आपके पास में सिर्फ एक ही नोट है तो एक नोट की डिटेल लिख दीजिए, और काफ़ी ज़्यादा नोट है तो आगे संख्या लिख दीजिए, जो इस नोट की डिटेल लिखी है उसके आगे दो चार दस जितने भी नोट हो वो। उसके बाद दोस्तों अगली करेंसी की डिटेल आपको लिखनी है। कोई सा भी सिक्का है तो उस सिक्के की डिटेल लिखनी है। ये कुक्का आंदोलन के जो डेढ़ सौ वर्ष पूर्ण हुए थे उसके उपलक्ष्य में जारी किया गया पाँच रुपये का दोस्तों कॉइन है, आप देख सकते हैं आराम से, पाँच रुपये का गोल्डन कलर वाला। अगर आपके पास में भी इस तरह का कॉइन है तो इसके बदले में डेढ़ लाख रुपए मिल रही है कीमत। तो आपको पूरी जानकारी लिखनी है कि ये 2007 में जारी किया गया कुक्का आंदोलन के डेढ़ सौ वर्ष पूर्ण होने के उपलक्ष्य में जारी किया गया कॉइन है, वो कॉइन है। अगर कोई आपके पास में कोमेमोटिव कॉइन है, जैसे कि यहाँ पर देख सकते हैं आप लुइस ब्रेल के जो फ़ोटो वाली कॉइन है जो 2000 में जारी की गई थी, अगर आपके पास में मिल जाती है तो सबसे पहले लिखना है दो रुपये का कॉइन, फिर इसे जारी करने का वर्ष लिखना है। अगर किसी सिक्के पर कोई मिंट मार्क दिया हुआ है तो आपको वो मिंट मार्क भी जरूर लिखना है। जैसे कि यहाँ पर आप देख सकते हैं पाँच रुपये का कॉइन है, 1999 में जारी किया गया है और नीचे डॉट का मिंट मार्क भी आपको दिख रहा होगा। तो इस तरह से आपको पूरी डिटेल लिखनी है उस कॉइन की भी, और फिर इस टाइप के और कॉइन है तो आगे संख्या लिख देनी। अगर एक ही सिक्का है तो आप अगली करेंसी के बारे में डिटेल लिख सकते हैं। जब दोस्तों नोट और सिक्कों की पूरी डिटेल आप लिख देते हैं तो उसके बाद में खुद की डिटेल लिखना ना भूलें। दोस्तों आपकी डिटेल में आपको अपना नाम लिखना है, आपके घर का पता लिखना है, पिन कोड लिखना है और साथ ही साथ अपने व्हाट्सएप नंबर और ईमेल एड्रेस जरूर लिखें, जिससे कि आपने जो करेंसी की जानकारी लिखी है कमेंट में, वो करेंसी अगर बायर को पसंद आती है, वो आपसे कांटेक्ट करना चाहते हैं तो आपके व्हाट्सएप नंबर या फिर ईमेल नंबर, ईमेल एड्रेस पर आपसे कांटेक्ट कर लेंगे। इसलिए दोस्तों ये जानकारी आप जरूर लिखें। और उसके बावजूद दोस्तों एक और बात बता दूं, चाहे मेरा वीडियो देख रहे हैं या किसी और क्रिएटर का वीडियो देख रहे हैं, वीडियो पूरा देखने के बाद ही कमेंट करें। आधा अधूरा वीडियो देख करके अगर आप लोग कमेंट करेंगे तो कभी भी आपको रियल बायर ना तो रिप्लाई देंगे और ना ही आपका कमेंट उस वीडियो के नीचे लंबे समय के लिए रहेगा। वीडियो पूरा देखने के बाद कमेंट करें, जिससे कि आपका कमेंट हाईलाइट में रहे, लंबे समय के लिए रहे। और चैनल को अगर सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा दोस्तों। जितने भी लोग अभी लाइव देख रहे हैं या जो बाद में इस वीडियो को देखने वाले हैं, उनको बता दूं, चैनल RealCoinCompany को आप सब्सक्राइब करके बेल आइकन प्रेस कर दीजिएगा, जिससे कि आगे आने वाली तमाम एपिसोड की आपको नोटिफिकेशन भी मिलती रहे। और साथ ही साथ आप अपने नोट और सिक्के बेचने के लिए कभी भी हमारे वीडियो के नीचे कमेंट करेंगे और उस कमेंट का कोई रियल बायर जवाब देगा तो उसका भी आपको नोटिफिकेशन मिलता रहेगा। काफ़ी सारे लोग सिर्फ इस वजह से अपने नोट और सिक्के नहीं बेच पाते हैं क्योंकि वो कमेंट करके चले जाते हैं और जब भी रियल बायर उनके कमेंट का जवाब देते हैं उन लोगों को नोटिफिकेशन नहीं मिलता है और उन्हें पता ही नहीं चलता कि कोई बायर हमारे नोट और सिक्के खरीदना भी चाहता है। इसी वजह से उनके नोट और सिक्के नहीं बिक पाते हैं। तो दोस्तों आप ये गलती मत करना, चैनल को अभी सब्सक्राइब कर लेना और बेल आइकन भी प्रेस कर लेना। आगे की और कुछ करेंसी दिखा देते हैं, फिर आपको बायर्स की डिटेल देंगे। दोस्तों यहाँ पर देख रहे हैं ये भी सेमी फैंसी सीरियल नंबर है, स्टार्टिंग में उन्नीस है, लास्ट में उन्नीस है। मैंने कहा था इस तरह की अगर सीरियल नंबर किसी में भी हो तो वो सेमी फैंसी सीरियल माना जाता है, लेकिन सेमी फैंसी सीरियल वाले नोटों की बहुत ही कम डिमांड होती है। उर्जित आर पटेल के सिग्नेचर वाला अगर दो सौ रुपये का ये नोट है आपके पास में, किसी भी तरह की सेमी फैंसी सीरियल है तो आप उसे बेच सकते हैं, उसके बदले में तीन हज़ार से बत्तीस सौ रुपये आप प्राप्त कर सकते हैं। और दोस्तों कुछ नोट है और उसके अलावा कुछ कॉइन्स भी है जो आपको दिखाने हैं और उसके बाद में आपको तमाम तरह की जानकारी देंगे। ये भी एक दो सौ रुपये के जो है सेमी फैंसी सीरियल वाला नोट है, शक्तिकांत दास के सिग्नेचर है, तो इस नोट को भी आप बेच सकते हैं, तीन हज़ार रुपये तक प्राप्त कर सकते हैं।
अब दोस्तों पाँच सौ रुपये का नोट है, नए वाला सात सौ छियासी की सीरियल में आप देख लीजिए, यहाँ पर शक्तिकांत दास ही इसके गवर्नर जनरल है और सीरियल नंबर में बीच में सेवन एट सिक्स आ रहा है, फिर भी इस नोट के बदले में आपको एक लाख और दस हज़ार रुपये तक कीमत मिल जाएगी। तो आपके पास में इनमें से दिखाए गए कौन कौन से नोट है हमें कमेंट करके बताइए, और जो सिक्के हैं आज डिमांड वाले सबसे ज़्यादा वैल्यूबल वो सिक्के भी आपको दिखा देते हैं। अगर आपके पास में आठवीं विश्व तमिल सम्मेलन है, अगर थीम वाला कॉइन है तो वो भी आप देख लीजिए। उसके अलावा और काफ़ी सारे कॉइन है हमारे पास, वो भी आप यहाँ पर देख सकते हैं दोस्तों। और जो भी नोट और सिक्के आप बेचना चाहते हैं उसकी डिटेल पूरा ज़रूर लिखें दोस्तों। और उसके अलावा हमारे वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आपको मिल जाएगा, लिंक मिल जाएगा आपको न्यूमिस्मेटिक सोसाइटी ऑफ इंडिया की ऑफिशियल वेबसाइट का, उस पर जाकर के भी आप अपने नोट और सिक्कों की सही कीमत जान सकते हैं और अपने नोट और सिक्के वहां पर रियल बायर से कांटेक्ट करके बेच सकते हैं। तो thank you, जय हिंद दोस्तों। वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करना और चैनल को सब्सक्राइब जरूर।